आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन बोल रखा है कि कैलकुलेट करना हमारा input power of a machine if it can take out 500 kg of wet clayhourfrom a depth of 200 meter with an efficiencyof 0.7। ठीक है, एक घंटे में क्या कर रहा है वो, एक घंटे में 500 kg वेट, 500 kg क्ले को क्या कर रहा है वो उठा के ले जा रहा है 200 मीटर तक के हाइट पे। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि इसका यूजफुल पावर क्या होगा। ठीक है, इसका जो यूजफुल पावर है जो वर्क करने में लगा रहा है वो किसके बराबर, वो कितना है, तो उसको मैं लिख सकता हूँ work done upon time taken. तो जो वर्क डन होगा, चूंकि ये कुछ हाइट, कुछ हाइट का यहाँ पे हाइट का क्रिएशन है जो कि एक्चुअली में डेप्थ है, और डेप्थ आपका कितना है, आपका 200 मीटर का है। तो वर्क डन जो हमारा हो जाएगा that will be equal to the M G into H के बराबर। एच हमारा यहाँ पे क्या होगा, डेप्थ होगा, और अपॉन आ जाएगा आपका टाइम टी। मास जो हमारा दे रखा है दैट इज ऑफ 500 के जी, जी के जगह पर रख लेंगे 9.8, एच के जगह पर रख लेंगे 200 मीटर। और इस पूरे प्रक्रिया में समय लग रहा है आपका एक घंटे का। एक घंटे को अगर मैं इन सेकेंड कन्वर्ट करूं तो इसको मैं लिख सकता हूँ 3600 सेकेंड के बराबर। तो यहाँ से जो मेरा यूजफुल पावर आ जाएगा जिसको हम लोग वर्क करने में लगा रहे थे, तो वो यूजफुल पावर किसके, किसके बराबर आ जाएगा, तो वो यूजफुल पावर इसको जब सॉल्व करेंगे तो आफ्टर सॉल्विंग ये वैल्यू आ जाएगा आपका 272.2 वाट के बराबर। अब लेकिन हमसे पूछ रखा है कि इनपुट पावर क्या होगा, तो हम लोगों ने रिलेशन पढ़ रखा है इफिशियंसी का। इफिशियंसी का जो रिलेशन होता है हमारा होता है यूजफुल पावर डिवाइडेड बाई आपका होता है इनपुट पावर। ठीक है, इनपुट पावर। अब हमें निकालना क्या है, इनपुट पावर निकालना है। तो इनपुट पावर जो होगा हमारा it will be equal to what, तो इनपुट पावर हमारा हो जाएगा यूजफुल पावर और डिवाइडेड बाई हमारा हो जाएगा इफिशियंसी। अब यूजफुल पावर जो हमारा है वो हमारा आया था 272.2 वाट, और जो हमारा इफिशियंसी का वैल्यू दे रखा क्वेश्चन में दैट इज 0.7। तो यहाँ से आपका इनपुट पावर आ जाएगा आफ्टर सॉल्विंग जो वैल्यू आ जाएगा it will be equal to the 388.8 watt के बराबर, and this will be our final answer. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।